कल से यानी शुक्रवार देर रात से देश में एंटी पेपर लीक कानून लागू कर दिया गया है। इस कानून का जो प्रावधान है, आज हम उस पर चर्चा करेंगे। देखिए, नीट विवाद के बीच केंद्र ने जारी की अधिसूचना। पेपर लीक के खिलाफ कानून देश में लागू कर दिया गया है। नीट विवाद के बीच केंद्र ने इसके लिए अधिसूचना भी जारी कर दी है। लंबे समय से चर्चा चल रही थी कि सरकार इस पर सख्त और नया कानून कब बनाएगा। अब उसी कड़ी में शुक्रवार देर रात सरकार ने अधिसूचना लागू कर दी है। तकनीकी भाषा में बोले तो public examination prevention of unfair means act 2024 के प्रावधान अब देश में लागू हो चुके हैं। देखिए क्या कहता है ये कानून। यह कानून तो इस साल फरवरी में ही लागू हो गया था, अब उसकी अधिसूचना जारी कर अमली जामा पहना दिया गया है। इस कानून के तहत पेपर लीक के आरोपी को तीन से पाँच साल की सजा और दस लाख रुपए तक का जुर्माना देना पड़ सकता है। समझने वाली बात यह है कि जो आरोपी इस पेपर लीक रैकेट के साथ सक्रिय रूप से जुड़े होंगे या फिर जो पुराने अपराधी होंगे, उन्हें इस कानून के तहत 10 साल तक की सजा दी जा सकती है। ऐसे संगठित आरोपियों पर एक करोड़ का भारी भरकम जुर्माना तक ठोका जा सकता है। अब देखिए कानून में शामिल कौन-कौन सी परीक्षाएँ हैं। अब यह कानून इसलिए मायने रखता है क्योंकि हर बड़ी और छोटी अहम परीक्षा इसमें शामिल कर ली गई है। इस कानून के दायरे में यूपीएससी, एमपीएससी, रेलवे या एसएससी द्वारा आयोजित प्रतियोगी परीक्षाएँ, बैंकिंग भर्ती परीक्षाएँ और राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी यानी एनटीए द्वारा आयोजित सभी कंप्यूटर आधारित परीक्षाएँ शामिल की गई हैं। ऐसे में इन परीक्षाओं में अगर किसी भी तरह की धांधली की जाएगी तो सख्त से सख्त कार्रवाई देखने को मिलेगी। अब देखिए कैसे बढ़ेगी इसकी सुरक्षा। इस कानून का एक अहम पहलू यह भी है कि यह कंप्यूटर पर होने वाली परीक्षाओं की सुरक्षा की भी बात करता है। इस कानून में high level national technical committee बनाने की मांग हुई है। इसके अलावा परीक्षा के दौरान इलेक्ट्रॉनिक सर्विस और full proof IT security system रखे जाने की भी मांग की गई है। बड़ी बात यह है कि इस कानून के तहत दोषी पाए जाने वाले पर आरोपियों की प्रॉपर्टी की कुर्की की जा सकती है। जाँच एजेंसी को यह ताकत दी गई है कि जिससे हर आरोपी के खिलाफ नकेल कसी जा सके। अब यह कानून क्यों जरूरी है देश में, देखिए इस कानून का एक दिलचस्प पहलू यह है कि इसे छात्रों से दूर रखा गया है, यानी कि उन्हें इस कानून में शामिल ही नहीं किया गया है। सिर्फ उन आरोपियों पर फोकस है जो बच्चों के भविष्य को खराब करने का काम करते हैं, जो गलत तरीके से पेपर लीक करवाते हैं। वैसे इस कानून की टाइमिंग इसे सुर्खियों में लाने का काम कर रही है। इस समय देश में नीट के कई छात्र सड़कों पर उतर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। उनका कहना है कि इस बार नीट परीक्षा में धांधली हुई है, पेपर भी लीक हुआ है। उस मामले की जाँच अभी जारी है, लेकिन हर बीतते दिन के साथ साजिश के सबूत मिलते जा रहे हैं और उस सबका एपिसेंटर बिहार बना हुआ है। मिलते।